हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षा छः की worksheet number 43, जो कि 21 दिसंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है विज्ञान। और टॉपिक जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो है सजीव एवं उनका परिवेश। तो चलिए इस वर्कशीट को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि आवास क्या होता है। वह स्थान जहां जीव रहते हैं उसे आवास कहते हैं। आवास मतलब रहने की जगह। आवास किसी जीव को वे प्रत्येक वस्तु जैसे कि भोजन, रहने का स्थान एवं सुरक्षित प्रजनन स्थल प्रदान करता है। तो आवास एक जैसी, एक ऐसी जगह है जहाँ पे जीव जंतु को आसानी से भोजन उपलब्ध हो पाता है, रहने का स्थान उपलब्ध हो पाता है और सुरक्षित प्रजनन स्थल भी उपलब्ध हो पाता है। ठीक है। अब ये सामान्यतः आवास कई प्रकार के होते हैं जिन्हें मुख्यतः इन समूहों में बांटा गया है। कौन-कौन से समूह हैं? ये दो समूह हैं। पहला है जलीय समूह यानी कि जमीन पर जो सॉरी, पहला है स्थलीय जो कि ज़मीन पर रहते हैं और दूसरा है जलीय यानी कि जो पानी में यानी जल में रहते हैं। तो कुछ जीव जंतु ज़मीन पे रहते हैं तो वो हो गए स्थलीय जीव जंतु, और वो जीव जंतु जो पानी में रहते हैं वो हो गए जलीय जीव जंतु। ठीक है। अब इसमें हम समझते हैं सबसे पहले मरुस्थल आवास। अब मरुस्थल क्या है? अब मरुस्थल पानी में तो होता नहीं है, इसका मतलब ये स्थलीय आवास का एक उदाहरण है। ठीक है। छोटे जानवर दिन के समय रेत में गहरे गड्ढे में रहते हैं और रात में बाहर आते हैं। तो बच्चों, मरुस्थल में होता ये है कि जो जीव जंतु मरुस्थल में रह रहे होते हैं वो ज़मीन में गहरा गड्ढा करते हैं और दिन के समय इस गड्ढे के अंदर चले जाते हैं और रात के समय निकलते हैं। अब इसका क्या कारण हो सकता है? दिन के समय बहुत ज़्यादा धूप पड़ने की वजह से गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो खुद को गर्मी से बचाने के लिए ये जीव जंतु ज़मीन के अंदर चले जाते हैं जिससे इन्हें गर्मी से राहत मिलती है। ठीक है। अब रात के समय क्योंकि तापमान नॉर्मल हो जाता है तो फिर ये जीव जंतु ज़मीन के बाहर आ जाते हैं, यानी गड्ढे से बाहर निकल के नॉर्मल तरीके से रहने लग जाते हैं। पौधों में पत्तियां या तो अनुपस्थित होती हैं या कांटों के रूप में बहुत छोटी होती हैं। तने में एक मोटी मोम की परत होती है और जड़ें मिट्टी में गहरी जाती हैं। अब वो पेड़ पौधे जो मरुस्थल में रहते हैं, सबसे पहले उनकी जड़ें बहुत गहराई में जाती हैं, क्योंकि मरुस्थल में पानी की कमी होती है तो जड़ें बहुत गहराई में जाती हैं जिससे इन्हें पानी मिल सके। ठीक है। दूसरी चीज़, इनकी जो पत्तियां हैं या तो कांटों के रूप में होती हैं या बहुत छोटी होती हैं। तो बच्चों, पत्तों के पीछे की साइड छोटे-छोटे से रंध्र होते हैं जिनको स्टोमेटा कहते हैं, और इन स्टोमेटा के थ्रू पान, जो पेड़ पौधे हैं उनके शरीर से पानी निकलता है।
तो अगर ये पेड़ पौधे, अगर ये जो पत्तियां हैं नॉर्मल आकार की रहेंगी तो इनमें बहुत सारे स्टोमेटा होंगे और इस तरीके से इन पेड़ पौधों से पानी की हानि बहुत ज़्यादा होगी। लेकिन अगर ये पत्तियां बहुत छोटी होंगी या कांटों के रूप में बदल जाएंगी तो स्टोमेटा की संख्या भी उसी तरीके से बहुत कम हो जाएगी और यही कारण है कि पानी शरीर से बाहर बहुत ही कम निकलेगा। ठीक है, इसके अलावा जो तने होते हैं उन पे मोम की परत होती है, तो उसका भी यही रीज़न है कि पानी की हानि इनके शरीर से ना हो पाए। ठीक है, तो ये एक हम कहेंगे कि रूपांतरण होता है कि जिस जगह पे आप रह रहे हैं उसके अनुसार आपका शरीर अपने आप को ढाल लेता है। अब हम बात करें ऊँट की, तो ऊँट रहता है मरुस्थल में और मरुस्थल में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है क्योंकि रेत बहुत जल्दी गर्म हो जाती है, तो इस वजह से इसकी जो टांगें हैं वो बहुत लंबी होती हैं जो रेत की गर्मी से इसे सुरक्षा प्रदान करती हैं। मूत्र थोड़ी मात्रा में निष्कासित करते हैं, यानी पानी का की हानि इनके शरीर से बहुत कम होती है। इनका गोबर है वो सूखा होता है जिससे फिर से पानी की का नुकसान इनके शरीर से कम हो। यह कई दिनों के लिए पानी के बिना रह सकते हैं, यानी इनकी शरीर की संरचना ही ऐसी है कि ये रेगिस्तान में रहने के लायक बन पाते हैं। ठीक है, अब ये हो गया मरुस्थल की बात। अब हम बात करते हैं जलीय आवास यानी जल में रहने वाले जीव जंतु। पहला है तालाब। अधिकांश जीवों के शरीर एक रेखिक रूप से व्यवस्थित होते हैं और इनमें गिल्स पाए जाते हैं। जलीय पौधों में जड़ें कम विकसित होती हैं, तने खोखले होते हैं और हल्के होते हैं। तो देखो जो जीव जंतु हैं वो एक रेखिक होती है इनकी इनका शरीर और इनमें गिल्स पाए जाते हैं। अब गिल्स क्या काम करते हैं? हर एक जीव जंतु चाहे वो पानी में रहता है या ज़मीन पे रहता है, उसे ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। अब जो हव जो ज़मीन पे रह रहे हैं वो तो हवा से ऑक्सीजन ले लेते हैं, लेकिन वो जीव जंतु जो पानी में रह रहे हैं उन्हें ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो पानी से लेनी पड़ती है। तो इन जंतुओं में गिल्स होते हैं क्योंकि गिल्स क्या करते हैं, पानी के अंदर से ऑक्सीजन जो घुली हुई होती है उसको ले पाते हैं। ठीक है, तो इसलिए इनके शरीर में गिल्स होते हैं। अब अगर हम पौधों की बात करें तो उनकी जड़ें कम विकसित होती हैं। कम विकसित क्यों? क्योंकि यहाँ पानी बहुत ज़्यादा है। जैसे मरुस्थल में पानी बहुत कम था तो जड़ें बहुत ज़्यादा लंबी थी, बहुत ज़्यादा विकसित थी, तो यहाँ पे उल्टा है, पानी बहुत ज़्यादा है तो जड़ें बहुत छोटी सी होती हैं, कम विकसित होती हैं, जिससे इन्हें पानी जितना चाहिए उतना ही मिल पाए, बहुत ज़्यादा पानी इनके शरीर में ना चला जाए। तने इनके खोखले होते हैं और हल्के होते हैं, यही कारण है कि ये पानी के बाहर भी रह सकते हैं और तैर सकते हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएंगे तो ये डूब जाएंगे। और पत्तियाँ चौड़ी होती हैं या रिबन की तरह होती हैं। अब पत्तियां चौड़ी क्यों होती हैं? क्योंकि इनकी पत्तियों में बहुत सारे स्टोमेटा होते हैं और इस वजह से इनके शरीर से पानी का जो हानि है वो लगातार होता रहता है और इस तरीके से अपने आप को सुरक्षित रखते हैं।
अब अगर हम मछली की बात करें तो इसका शरीर एक रेखित होता है जिससे पानी में आसानी से तैर सकते हैं। शरीर शल्कों से ढका होता है और इनमें पंख होते हैं। तो शल्कों से ढका होता है मतलब एक पन्नी जैसी संरचना होती है जो इनके शरीर को ढककर रखती है, जिससे कि पानी में रहने की वजह से इनकी त्वचा सड़े नहीं, नुकसान ना हो उसे, ठीक है। और गिल्स उपस्थित होते हैं, क्यों? पानी से ऑक्सीजन को अवशोषित करने के लिए। अब इसके बाद हम क्वेश्चंस की तरफ आते हैं। यहाँ पे हमें कह रखा है इन चीज़ों को परिभाषित करना है। पहला है आवास, दूसरा है जैव कारक, तीसरा है अजैव कारक, उसके बाद है मरुस्थलीय पौधों के लक्षण, जलीय पौधों के तने के विशिष्ट लक्षण और ऊंट और मछली के विशिष्ट लक्षण। चलिए एक एक करके इन सभी के हम उत्तर लिख लेते हैं। तो बच्चों सबसे पहले हमें आवास को परिभाषित करना था, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लिखेंगे और ये ऑप्शन ए का आंसर आ जाएगा आवास का, ठीक है। दूसरा क्या था? जैव कारक। तो चलिए जैव कारक का हम लिख लेते हैं। तो बच्चों जैव कारक की आप परिभाषा लिखेंगे, पर्यावरण में उपस्थित वे कारक जिनमें जीवन होता है उन्हें जैव कारक कहते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम परिभाषित करेंगे अजैव कारक को। तो चलिए इसका उत्तर लिख लेते हैं। तो बच्चों सी पार्ट का आप आंसर लिखेंगे, पर्यावरण में उपस्थित वे कारक जिनमें जीवन नहीं होता है उन्हें अजैव कारक कहते हैं, ठीक है। डी पार्ट है मरुस्थलीय पौधों के लक्षण लिखिए। चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। तो बच्चों डी पार्ट का आप आंसर लिखेंगे, पहले शुरू करेंगे मरुस्थलीय, उसके बाद लिखेंगे पौधों में पत्तियां या तो अनुपस्थित होती हैं या कांटों के रूप में बहुत छोटी होती हैं। तने में एक मोटी मोम की परत होती है और जड़ें मिट्टी में गहरी जाती हैं। तो ये आ जाएगा डी पार्ट का आंसर। इसके बाद ई पार्ट में हमसे पूछा है कि जलीय पौधों के तने के विशिष्ट लक्षण लिखिए। तो जलीय पौधों में हमने देखा था कि तना कैसा होता है, खोखले होते हैं और हल्के होते हैं, ठीक है। ये आंसर आ जाएगा ई पार्ट का। अब इसके बाद एफ पार्ट में हमसे कह रखा है कि ऊंट और मछली के विशिष्ट लक्षण लिखिए। तो ऊंट के लक्षण यहाँ से लेकर आप यहाँ तक लिखेंगे और मछली के लक्षण आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखेंगे और ये आ जाएगा एफ पार्ट का आंसर। तो बच्चों ये थी आज की हमारी Science की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.